Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं Price Effect के बारे में in the indifference curve analysis. मतलब Price Effect कैसे देखा जाता है आपकी ICanalysis में, तो इसको डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू कर लेते हैं। पहला है कि Price Effect का क्या मतलब होता है। देखो, Price Effect का मतलब ये है कि चेंज आ जाना कंजप्शन ऑफ गुड्स में, अगर किसी एक का क्या है प्राइस चेंज हो जा हो जाता है, मतलब either of the two goods, अगर प्राइस किसी एक गुड का चेंज हो जाता है और बाकी दूसरी जो आइटम है या दूसरी गुड है उसका प्राइस भी सेम रहेगा और कंज्यूमर की इनकम भी क्या रहेगी, सेम रहेगी। मतलब जो आपकी इनकम है वो भी कांस्टेंट रहेगी, या फिर अगर दूसरी गुड ऑरेंजेस है तो उसका प्राइस भी क्या है, कांस्टेंट रहेगा। In the words of Lipsey, the price effect क्या शो करता है कि क्या सेटिस्फेक्शन है, how much satisfaction एक कंज्यूमर की वेरी कर जाती है। ये वेरी कैसे करती है, due to change in the consumption of two goods. अगर प्राइस किसी एक गुड का चेंज हो जाता है तो कैसे एक कंज्यूमर की सेटिस्फेक्शन में चेंज आता है, वो वेरी करती है। अगर क्या है, दूसरी गुड का प्राइस कांस्टेंट रखा जाए और मनी इनकम भी क्या रखी जाए, कांस्टेंट रखी जाए। अब हम Price Effect को बना लेते हैं। सपोज करो कि इनकम है जो वो कंज्यूमर की वो है फोर रुपीज़, ये कंज्यूमर की इनकम दे रखी है। प्राइस जो है ऑरेंजेस का वो तो सेम है, वो कितना है, फिफ्टी पैसे पर ऑरेंज है। लेकिन क्या हो रहा है कि जो एप्पल का प्राइस है वो फ्लक्चुएट करवा रहा है, मतलब एक रुपये से कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो इसका इफेक्ट हम लोग अब देखेंगे कि एप्पल्स के प्राइस में चेंज आने की वजह से जो आपकी प्राइस लाइन है वो कैसे इधर उधर शिफ्टिंग हो पाती है या पाइवट शिफ्ट में उसमें हो पाता है। तो इस वजह से जो कंज्यूमर का इक्विलिब्रियम है वो भी चेंज होना शुरू हो जाता है और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, Price Effect का नाम देते हैं। अगर इसको ज्वाइन कर दे, जो हम इक्विलिब्रियम पॉइंट बनाएंगे उसको ज्वाइन कर दिया जाए तो हमारे पास क्या आ जाती है, Price Consumption Curve आ जाती है। जैसे कि इनकम इफेक्ट में हमने पढ़ा था इनकम कंजप्शन कर्व, जो उनके इक्विलिब्रियम पॉइंट का लोकस होता था, वैसे ही Price Consumption Curve क्या होती है, जो प्राइस लाइन के इक्विलिब्रियम में बनती है उनका लेकर लोकस होता है। अब सपोज करो कि क्या चीज़ दे रखी है कि ये हमें प्राइस लाइन दे रखी है, that is our A B, A B हमारी प्राइस लाइन है। अब एक्स एक्सिस पे आपकी एप्पल्स है और वाई एक्सिस पे आपके ऑरेंजेस है। अगर एप्पल का प्राइस कम होता है तो मतलब उसकी डिमांड बढ़ जाएगी। एप्पल का प्राइस कम होता है, अगर एक रुपये पर एप्पल था वो पचास पर एप्पल हो जाता है, तो प्राइस लाइन क्या कौन सी शेप ले लेगी कि हम क्या है, ऑरेंजेस तो बिल्कुल सेम है, ए पर ही रहेंगे, लेकिन एप्पल्स क्या है बढ़ा देंगे, तो ये आपका क्या बन जाएगा, ए सी बन जाएगा। अगर वहीं हम दूसरी कंडीशन ले लें कि एप्पल का प्राइस क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, मतलब एक रुपये से लेकर दो रुपये हो गया, मतलब ऑरेंजेस को तो सेम है, ए पे तो ऑरेंज है आपका, ऑरेंज पर तो प्राइस सेम है, लेकिन एप्पल की डिमांड क्या कर दोगे, कम कर दोगे, क्योंकि एप्पल का प्राइस बढ़ने से क्या होता है, डिमांड कम हो जाती है। अब हम इसके क्या है, आईसी ड्रॉ कर लेते हैं। सपोज करो इसका ये वाला आईसी है, ये हमने बनाया आईसी, और क्या होता है कि ये ऐसे ही क्या है बनते जाएंगे। आईसी वन बन गया, नीचे क्या था आईसी टू बन गया। तो ये आपके इक्विलिब्रियम पॉइंट आए हैं ई, ई वन, ई टू। अब इनका जो आप लोग लोकस बनाओगे ये ऐसे बन जाएगा। इनको जोड़ने के बाद जो हमारे पास चीज़ आती है, एक लाइन आती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, Price Consumption Curve का नाम देते हैं। और जो ये Price Consumption Curve आपकी बनी है, ये अब तो नॉर्मल गुड्स के केस में तो ऐसे ही बनी है, मतलब एक्स एंड वाई जो कमोडिटी है, एप्पल एंड ऑरेंजेस है, वो दोनों अगर नॉर्मल है, लेकिन ये क्या होता है अलग अलग गुड्स के अकॉर्डिंग ना अलग अलग इनका slope हो जाता है। तो वो मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो PCC बनती है उसके स्लोप्स कैसे कैसे हो सकते हैं। जो आपका Price Consumption Curve है फॉर कमोडिटी एक्स, वो हमने मैंने आपको बता दिया कि जो लोकस होता है कंज्यूमर इक्विलिब्रियम पॉइंट्स का, उनको ही मिलाने के बाद क्या है वो बन जाता है। जब एक्स का ही प्राइस वेरी हुआ है लेकिन प्राइस जो है वाई का वो कांस्टेंट है और इनकम भी कंज्यूमर की क्या है, कांस्टेंट है। अब पहली कंडीशन है कि slope कैसे कैसे बन सकते हैं इसके। If PCC is a downward sloping, मतलब अगर Price Consumption Curve आपकी ऐसे जा रही है, डाउनवर्ड स्लोपिंग जा रही है लेफ्ट टू राइट, तो क्या हो जाएगा, X and Y goods will be substitute of one another. मतलब एक्स और वाई गुड्स को हम लोग एक दूसरे के साथ में क्या करवा सकते हैं, सब्सटीट्यूट करवा सकते हैं। डाउनवर्ड स्लोपिंग है तो इसका मतलब सब्सटीट्यूशन है। अगर Horizontal line है, हॉरिजॉन्टल मतलब ऐसे है और एक्स एक्सिस के हॉरिजॉन्टल है, तो मतलब एक्स एंड वाई क्या है, अनरिलेटेड गुड्स, मतलब एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी रिलेट नहीं कर रही हैं, क्योंकि हमने एक चीज़ को कांस्टेंट रखा है, एक का इफेक्ट दूसरे को बिल्कुल भी नहीं पड़ रहा है। अब हमारी PCC क्या हो सकती है, अपवर्ड स्लोपिंग हो सकती है। ये किस केस में होती है, जब दोनों गुड्स क्या है, एक्स एंड वाई कॉम्प्लीमेंट्री हो। कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब यही कि एक के बिना एक के बिना दूसरा अधूरा, मतलब एक चीज़ के लेने के लिए दूसरी चीज़ हमें चाहिए ही चाहिए। मतलब पेन एंड इंक हो गया, आपने एक परफेक्ट कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स किया था, shoe one shoe two, left shoe and right shoe वाला हो गया, या आप कोई भी और एग्जांपल ले सकते हो, कार एंड पेट्रोल हो गया। तो इसमें क्या होता है कि अच्छे तरह से पूरे ही कॉम्प्लीमेंट करते हैं जब गुड्स को, तो अब हमारी Price Consumption Curve अपवर्ड बनती है। Price Consumption Curve हमारी बैकवर्ड कब बनेगी, जब एक्स गुड हमारी गिफन है, वाई गुड हमारी क्या है, नॉर्मल है। मतलब हम ऐसे बना सकते हैं, बैकवर्ड शिफ्टिंग बनती है। एक्स गुड को हम लेना पसंद नहीं करते, मतलब इनकम का ये लेवल होता है, लेकिन प्राइस और गिफन गुड्स का इफेक्ट क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और वाई गुड क्या है इसमें, नॉर्मल है। अगर एक लास्ट रह गया हमारा कि Price Consumption Curve vertical line कब बनती है, जब वो दोनों क्या हो जाते हैं, मतलब एक चीज़ हमारी जो एक्स गुड है, एक्स कॉमोडिटी है, वो इन्फीरियर होगी, मतलब ये वर्टिकल लाइन बनेगी टू द ओ वाई एक्सिस जब एक्स हमारी क्या है, इन्फीरियर होगी। तो ये क्या होता है कि डिफरेंट डिफरेंट गुड्स को लेकर ही चले हैं कि Price Consumption Curve के slope कैसे हो सकता है। ये आपको बस इससे ही ध्यान में रखना है। आपको सब्सटीट्यूट है तो Downward sloping है, अनरिलेटेड गुड्स हैं तो हॉरिजॉन्टल है। ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक साथ में कर सकते हो। अनरिलेटेड है तो हॉरिजॉन्टल है, एक्स अकेली इंफीरियर है तो वर्टिकल है, कॉम्प्लीमेंट्री में अपवर्ड है, और Backward sloping कब है, जब एक्स आपकी गिफन है और वाई आपकी नॉर्मल गुड है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.